सभी बच्चों को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। मध्य प्रदेश बोर्ड वार्षिक परीक्षा पेपर 2023 कक्षा दसवीं विषय गणित। गणित के डर को यदि दूर करना है और अपने प्रश्न पत्र में एक भी क्वेश्चन बाहर न, नहीं जाने देना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि वायरल प्रश्नों का उत्तर सहित पूरा हल करवा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, 100% अब आप बनेंगे टॉपर यदि वीडियो को देखेंगे लास्ट तक। किस प्रकार से ऑब्जेक्टिव आएंगे, किस प्रकार से क्वेश्चन आने वाले हैं, पूरा सॉल्यूशन के साथ मैं बताने वाला हूँ। वार्षिक परीक्षा जो आपका पेपर होने वाला है 11 मार्च को गणित का, तो 11 मार्च के दिन धूम मचाना है साथियों। और बिल्कुल जिस प्रकार बगलों में हंस अलग दिखता है, उसी प्रकार यदि आप इस चैनल के माध्यम से स्टडी कर रहे हैं तो उसी प्रकार आप भी नज़र आएंगे, क्योंकि दोस्तों सबसे दमदार और सबसे मज़ेदार तैयारी आपकी होने वाली है, क्योंकि मैंने स्टार्ट कर दिया है आप लोगों के लिए एक से एक दमदार वीडियो लाना। साथियों अब देखना एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज के इस वीडियो को बिना टाइम ख़राब किए। उससे पहले मैं आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा, जितने भी दोस्त हमारे लाइव क्लास में जुड़ चुके हैं वे एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी की बटन कॉल पर कर लीजिए, ताकि आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जल्दी से, मुझे पता है आप सब्सक्राइब नहीं करते। देखिए इस क्लास को पढ़ाने के लिए कोई आपसे पे नहीं लिया जा रहा है साथियों, बिल्कुल निःशुल्क है, बिल्कुल फ्री है। तो कम से कम आप एक लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों को शेयर तो कर ही सकते हैं कम से कम, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको वीडियो मिल सके। तीनों काम करने से आप लोगों का ही फ़ायदा है, हमारा कोई फ़ायदा नहीं है साथियों। तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दो। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। लाइव क्लास में जितने भी जुड़ चुके हैं और हमारे जितने बच्चे बाद में जुड़ेंगे, आप सभी का स्वागत है। पहला वीडियो देखते हैं हम गणित का। गणित का संपूर्ण सॉल्यूशन के साथ ये वीडियो प्राप्त हो रहा है आपको। बिल्कुल अगर आप चाहते हैं ना कि स्क्रीनशॉट हमें तो लेना है, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आप लोगों के लिए पूरी सुविधा है और स्क्रीनशॉट लेने की आवश्यकता नहीं है आप लोगों को। मैंने आप लोगों के लिए टेलीग्राम चैनल बना रखा है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ये पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो पहला क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं मेरे दोस्तों। बिल्कुल एक नए अंदाज में आप पढ़ोगे और आप भूलोगे नहीं। किसी पूर्णांक एम के लिए संपूर्णांक निम्न स्वरूप का होता है। तो यदि क्वेश्चन आ जाए कि किसी पूर्णांक एम के लिए संपूर्णांक निम्न स्वरूप का होता है, तो किस स्वरूप का होता है?
वो होता है साथियों टू एम, टू एम स्वरूप का होता है। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, यदि किसी द्विघात बहुपद, यदि किसी द्विघात बहुपद A x square plus B x plus C के शून्यक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा और बीटा का मान होगा। तो मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे बच्चों, अल्फा और बीटा का मान हो जाएगा माइनस बी अपॉन ए हो जाएगा। कितना हो जाएगा? Minus B upon A correct answer हो जाएगा। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। जो स्टूडेंट अच्छे हैं वो सभी ध्यान दें, और जो बच्चे हमारे ऐसे हैं जिन्होंने किसी भी कारणवश कोई मजबूरी रही होगी जिस कारण उन्होंने वर्ष भर स्टडी नहीं की है, तो साथियों बस इतना ही पढ़ लेना। अगर पास होना है तो इतना पढ़ लेना, आपको कोई फेल नहीं कर सकता। अगला क्वेश्चन, रैखिक समीकरण युग्म A one x plus B one y plus C one बराबर शून्य तथा A two x plus B two y plus C two बराबर शून्य का कोई हल नहीं होने की शर्त है। तो नहीं होने की जो शर्त है साथियों, वो शर्त ये है कि भैया A one upon A two बराबर A B one upon B two बराबर नहीं है किसके, C one upon C two के बराबर नहीं है। यही तो क्या है, शर्त है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चौथा वाला। सभी क्वेश्चन के आंसर भी मैं आपको दे रहा हूँ, आप लोगों के लिए सारी सुविधा यहाँ पर आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ मिल जाएगा, आंसर आपको मिल रहा है। बस इतना पढ़ लो यदि धमाका करना है 11 मार्च के पेपर में और सबसे अलग नज़र आना है तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना है। और जितने भी मेरे नन्हे मुन्ने बच्चे जुड़ चुके हैं, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई अगला वीडियो पाने के लिए अन्य सब्जेक्ट का, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन कॉल पर करना और अपने सभी भाइयों को, अपने बहनों को शेयर कर देना, अपने व्हाट्सअप ग्रुप पर, अपने व्हाट्सअप स्टेटस पर शेयर कर देना, अपने स्कूल वाले, कोचिंग वाले सभी स्टूडेंट्स को शेयर कर देना है, भूलना नहीं है। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत अच्छे से आप देखते जाइए। यदि एक त्रिभुज में किसी एक भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर हो तो पहली भुजा का सम्मुख कोण होगा। तो पहले भुजा का सम्मुख कोण कितना होगा मेरे दोस्तों? तो पहले भुजा का सम्मुख कोण होगा 90 डिग्री। कितना होगा? 90 डिग्री। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बिंदुओं ए वन कोमा टू और बी थ्री कोमा फोर को मिलाने वाली रेखा के मध्य बिंदु के निर्देशांक होंगे। तो बिंदु के जो निर्देशांक होंगे साथियों वो होंगे दो कोमा तीन निर्देशांक होंगे। अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर दूसरा। प्रश्न नंबर दो है आपका, और प्रश्न नंबर दो में कह रहा है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थान की पूर्ति भी कर देते हैं, अभी कर देते हैं। आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर H C F A comma B गुणित L C M A comma B बराबर होगा ए इंटू बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए इंटू बी, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, तो लिख दीजिए। अगला क्वेश्चन, रेखिक, रेखिक बहुपद, रेखिक बहुपद ए एक्स प्लस बी का शून्यक माइनस बी अपॉन ए होगा, माइनस बी अपॉन ए है। अगला क्वेश्चन, समीकरण x minus three x plus four बराबर शून्य के मूल है, तो शून्य के मूल होंगे थ्री कोमा माइनस फोर, शून्य के क्या हो जाएंगे? मूल हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, अपने हाथ में अपने शस्त्रों को उठाकर रखना है। आपके शस्त्र क्या है? कॉपी और पेन है साथियों, इनको उठाकर रखिए और इन क्वेश्चनों को नोट करते चलिए, बार बार पढ़ते रहिए, समय अब ज़्यादा नहीं बचा है। अगला क्वेश्चन, समांतर श्रेणी A comma A plus B comma A plus two D comma का एन वा पद होगा, का एन वा जो पद होगा वो होगा A plus N minus one into D आपका एन वा पद हो जाएगा। गलती तो किसी प्रकार की करना ही नहीं है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, त्रिभुज समरूप होते हैं, त्रिभुज समरूप होते हैं तो कौन से त्रिभुज समरूप होते हैं? तो समबाहु त्रिभुज क्या होते हैं? समरूप होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, y minus अक्ष पर स्थित बिंदु के निर्देशांक के रूप में होते हैं। तो y अक्ष पर स्थित बिंदु के निर्देशांक के रूप में होते हैं, तो ये होते हैं ओ कोमा वाई के रूप में होते हैं। अगला क्वेश्चन, वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को कहते हैं। देखिए, वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को कहते हैं, तो उसको कहते हैं स्पर्श बिंदु, स्पर्श बिंदु उसको कहते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे जोड़ी में, प्रश्न नंबर जोड़ी में तीसरा प्रश्न हल करेंगे। तीसरा प्रश्न हल करना है तो आपको बस इतना ही याद रखना है कि साइन थर्टी डिग्री का मान कितना होता है। तो साइन, साइन, साइन गाड़ी लेंगे भैया थर्टी डिग्री तीस हज़ार की, तो ये, ये तो इसको लेने के लिए हमें आधे पैसे क्या करने पड़ते हैं, जमा करने पड़ते हैं, आधे मतलब एक बटा दो।
तो साइन थर्टी डिग्री, तो साइन थर्टी डिग्री लेना है तो उसके लिए आधे पैसे जमा करने पड़ेंगे। ये ट्रिक्स इसको थोड़ा सा याद रखना आप, ताकि भूलो ना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, under root sec square theta minus one, तो यहाँ पर इसका आंसर होगा वो होगा टेन टीटा, और one plus tan square theta, तो इसका आंसर हो जाएगा सेक स्क्वायर टीटा, और one upon sec theta, one upon sec theta, तो इसको किससे मिलाओगे, कोस टीटा से मिलाओगे, और two sine square theta plus cos square theta, इसको मिलाओगे आप टू से, किससे मिलाओगे, टू से, और cosec square theta minus one, इसको मिलाओगे कोट स्क्वायर टीटा। गलती किसी प्रकार की नहीं करना है, गलती तो करना ही नहीं है किसी भी प्रकार की। जल्दबाजी किस बात की कि नंबर कटा दे, ऐसी जल्दबाजी नहीं करना है मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखेंगे चौथा, जिसमें एक शब्द एक वाक्य में उत्तर आपको मिलेंगे। देखिए, दिए गए चित्र में बहुपद पी एक्स के लिए y बराबर पी एक्स का ग्राफ दिया है, तो पी एक्स के शून्यकों की संख्या बताइए। यहाँ पर ग्राफ दिख रहा है आप लोगों को, इस ग्राफ में आपको शून्यकों की संख्या बताना है। क्या करना है, बताना है दोस्तों। तो इसमें आप पूरा देखोगे थोड़ा सा, ठीक, मैं जूम करता हूँ तो इसमें आप पूरा देखेंगे तो इसमें आपको दो शून्यकों की संख्या नज़र आएगी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदि x प्लस वाई बराबर फाइव तथा x बराबर वन हो तो y का मान ज्ञात कीजिए। तो y का मान होगा चार, कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। दूसरे वाले में आंसर क्या लगा लोगे, चार। अगला क्वेश्चन, द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर शून्य के विविक्तिकर का सूत्र लिखिए। तो इसका होता है d square four A C, D, D square minus four A C, ठीक है, ध्यान रखिएगा माइनस फोर ए सी। अगला क्वेश्चन, वृत्त की परिधि का सूत्र लिखिए। तो वृत्त की परिधि का सूत्र है two pi r, two pi r correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, बेलन के आयतन का सूत्र लिखिए। तो बेलन के आयतन का सूत्र है पाई आर स्क्वायर एच, बेलन के आयतन का सूत्र हो जाएगा, है ना, भूलना नहीं है, ये क्वेश्चन बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन छठा, एक दो तीन चार पाँच का सर्वांतर माध्य क्या होगा? तो आप सभी को पता है माध्य क्या होगा? थ्री होगा। ठीक है, यहाँ पर लिखा भी है थ्री, करेक्ट आंसर होगा। किसी अनिश्चित घटना की प्रायिकता का मान कितना होगा? तो शून्य होगा। कितना होगा? शून्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, सत्यासत्य बताइए। सत्यासत्य बताना है साथियों, गलती किसी प्रकार की करना नहीं है, नहीं तो फिर बहुत बड़ी गलती हो जाती है, नंबर कट जाते हैं। एक प्राकृत संख्या का अभाज्य गुणनखंड उसके गुणनखंडों के क्रम को छोड़ते हुए अद्वितीय होता है। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर होगा, इसमें करेक्ट आंसर आपका होगा जी हाँ दोस्तों, इसमें आप लगा लेंगे सत्य। क्या लगाएंगे? सत्य इसमें लगाएंगे। ठीक है, सत्य लिखना है, ऐसे टिक लगा कर ना आए। ठीक है, सत्य लिखना है, क्या लिखोगे यहाँ? सत्य। जहाँ पर हम राइट लगाएंगे वहाँ सत्य लिखोगे, जहाँ पर हम कट लगाएंगे वहाँ सत्य लिखेंगे। दूसरा देखिए, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर टू पाई आर होता है, जहां आर वृत्त की क्या है? त्रिज्या है। तो ये तो आपका क्या हो जाएगा? असत्य हो जाएगा। दूसरा वाला क्या हो जाएगा आपका? असत्य। तीसरा देखिए, गोले का संपूर्ण पृष्ठ फोर पाई आर स्क्वायर होता है, जहां आर गोले की त्रिज्या है, तो ये बिल्कुल सत्य है। ठीक है, अगला देखेंगे, माध्यक बहुलक एवं माध्य के माध्य के मध्य संबंध है, तीन माध्यक बराबर बहुलक प्लस टू माध्य, बिल्कुल सही। और वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को छेदक रेखा कहते हैं, बिल्कुल सत्य। ठीक है, और आपका छठा वाला भी क्या हो जाएगा? सत्य हो जाएगा। चलिए यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, इनमें से आपको मुझे बताइएगा जो क्वेश्चन क्रमांक मैं बता रहा हूँ, पूरा तेईस तक हल बताऊंगा, ठीक है, लेकिन इनमें से जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है साथियों, आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, मैं आप लोगों को ये टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दूंगा, जिससे हमारा समय बच जाएगा, क्योंकि अभी वीडियो हमारा पंद्रह मिनट के आसपास का हो चुका है। ठीक है, और समय आप लोगों के लिए बहुत ही बहुमूल्य है साथियों, क्योंकि परीक्षा नज़दीक आ चुकी है, ये हो चुका है। ठीक है, तो अब साथियों ये आपका पूरा पेपर तेईस तक आप देख पा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर तेईसवा आपकी स्क्रीन पर है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कर दो। इनमें से मैंने छः से लेकर जो आपको तेईस तक क्वेश्चन बताए, इनमें से जो आपको नहीं आते हैं टेलीग्राम चैनल पर मैं आपको आंसर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आप मुझे सभी बच्चे ऑल स्टूडेंट मुझे कमेंट बॉक्स में बता देंगे कि हमें ये क्वेश्चन नहीं आता है। मैं ज़रूर आप लोगों के लिए सेंड करूंगा साथियों, आप बताने की कोशिश ज़रूर करिएगा। देखिए, कमेंट करने में आपका कुछ नहीं बिगड़ता है कि अगर ये क्वेश्चन नहीं आता है तो आप पूछ सकते हैं, बता सकते हैं, मैं आपको तुरंत सेंड कर दूंगा, या आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो कमेंट बॉक्स है उसमें भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा मित्रों, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको इसी प्रकार अपडेट मिलती रहे। धन्यवाद।